गुड इवनिंग। चलो आज क्या डिस्कशन होने वाला है। आज जो क्वेश्चन आया था question paper CA final SFM का, क्वेश्चन पेपर का रिव्यू तो आपको पता है अच्छे से। मैं जो बात करने वाला हूं वो बात करने वाला हूं सॉल्यूशन की। 90% जो सॉल्यूशंस है वो तो हमारी बुक से ही है। हमारी बुक ले लो या स्टडी मटेरियल ले लीजिए, ये प्रैक्टिस में एक ही बात है। जो एक आध क्वेश्चन में प्रॉब्लम आ रही है उस मैटर पे मैं डिस्कशन करूंगा और मैं अपने पर्सनल ओपिनियन जरूर रखूंगा कि यार इसका सॉल्यूशन ऐसे होना चाहिए। हालांकि सजेस्टेड अभी तक आया नहीं है आईसीएआई का, तो कहना मुश्किल है, पर देखते हैं। पहले बात करें पेपर की। सर क्वेश्चन पेपर जो आया था ये 11 चैप्टर में हमने डिवाइड करके रखा ध्यान से, क्योंकि इस क्वेश्चन पेपर के हेल्प से, ये जो पैटर्न है इसके हेल्प से हम ये अनुमान लगाएंगे कि आगे क्या हो सकता है। अगर देखा जाए तो पोर्टफोलियो जो है वो क्वेश्चन पेपर में भरा हुआ था, 24 नंबर का पोर्टफोलियो था। एक क्वेश्चन डेरिवेटिव का, अगर मैं कहूं डेरिवेटिव का एक क्वेश्चन है, कुछ लोग इसको पोर्टफोलियो का भी क्वेश्चन बोलते हैं। मैं क्वेश्चन नंबर बता देता हूं आपको। आ, काफी कुछ लोग पोर्टफोलियो में कवर करते हैं, पर हमने डेरिवेटिव में कवर, कवर कर रखा है, इसलिए मैं इसको डेरिवेटिव का क्वेश्चन बोल रहा हूं। क्वेश्चन नंबर थ्री ए की मैं बात कर रहा हूं, ठीक है। जिन लोगों के पास क्वेश्चन पेपर है वो क्वेश्चन पेपर देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री ए की मैं बात कर रहा हूं। मेरे हिसाब से वो डेरिवेटिव का क्वेश्चन है, हालांकि कुछ उसे पोर्टफोलियो का क्वेश्चन मानते हैं, तो उस हिसाब से डेरिवेटिव का क्वेश्चन ही नहीं आया। अगर मैं बिल्कुल ध्यान से देखो, डेरिवेटिव का एक क्वेश्चन है आठ नंबर का, अगर आप उसको पोर्टफोलियो का ट्रीट कर लेते तो बात ही खत्म, डेरिवेटिव का क्वेश्चन नहीं है। खास बात है FRA, interest rate swap, cap, collar, floor. बवाल मचा था पिछले अटेम्प्ट में कि यार कैप के क्वेश्चन में इंस्टीट्यूट ने ये किया, ये लो, इस बार दिया ही नहीं। इसके अलावा यार इतनी मेहनत होती है फॉरेक्स पे, खेल खेल लिया, फॉरेक्स का एक सिंपल सा क्वेश्चन दिया, बिल्कुल सिंपल, आगे डिस्कशन करने वाला हूं मैं क्वेश्चन। इसके अलावा इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट का एक क्वेश्चन है और वो भी बुक से ही है किया हुआ। It means total मिलाकर ये चार चैप्टर पे हम कम से कम सौ घंटे लगाते हैं पढ़ाई करने में, मतलब सॉरी, ये चार चैप्टर इंपॉर्टेंट थे, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट यही चार चैप्टर, क्योंकि बच्चों से बनते नहीं और मुझे ऐसा लगता है इन चार चैप्टर से क्वेश्चन आना चाहिए। खेल हो गया यहाँ, हमें विश्वास नहीं हो रहा कि यार फॉरेक्स, मुझे ऐसा लगता है फॉरेक्स का सोलह नंबर का क्वेश्चन बनते ही बनते, पर ठीक है चलेगा।
सिक्योरिटी वैल्यूएशन से साहब 20 नंबर के क्वेश्चन है। बॉन्ड का एक क्वेश्चन था, एक, एक इक्विटी का, का क्वेश्चन था, मतलब 8 और 8 16, और एक 4 नंबर का सस्टेनेबल ग्रोथ रेट का क्वेश्चन था लास्ट में सिक्स बी करके, उसको मैं सिक्योरिटी वैल्यूएशन का हिस्सा मान लेता हूं, ठीक है। तो सिक्योरिटी वैल्यूएशन के टोटल मिलाकर 20 नंबर के क्वेश्चन आए थे। सिक्योरिटी एनालिसिस जो होता था जिसमें हम एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज निकालते थे, इसके अलावा सिक्योरिटी वैल्यू रन टेस्ट वगैरह सब करते थे, वो उसका कुछ नहीं है, 0 नंबर, ठीक। कॉर्पोरेट वैल्यूएशन का एक क्वेश्चन दिया 8 नंबर का, ठीक है, वो कॉर्पोरेट वैल्यूएशन मर्जर का 8 नंबर का, ये भी ठीक है, मर्जर का 8 नंबर का बनता भी है। खास बात बस ये पोर्टफोलियो मैनेजमेंट 24 नंबर का डाल दिया। म्यूचुअल फंड का 8 नंबर का क्वेश्चन, it means मेरे हिसाब से क्वेश्चन पेपर में यहां ये सब ठीक है, बस ये जो जाता है वो यहां का उठाकर डाल दिया है। It means यार इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट में एक क्वेश्चन रहना चाहिए था, सिक्योरिटी एनालिसिस में भी एक क्वेश्चन रहना चाहिए था। It means उसने पोर्टफोलियो का ज्यादा वेटेज दिया है इस और इक्विटी को ज्यादा वेटेज दे दिया, जबकि यहां भी थोड़े थोड़े क्वेश्चन डालकर वो काम कर सकता था, पर ठीक है, इंस्टीट्यूट की जैसी मर्जी। वैल्यू एट रिस्क, मैं थ्योरी की बात नहीं कर रहा हूँ, थ्योरी तो यार सिंपल है, थ्योरी की मैं बात ही नहीं कर रहा हूँ, मैं सिर्फ न्यूमेरिकल क्वेश्चंस की बात कर रहा हूँ। तो इस तरह से क्वेश्चन पेपर बना था। आ, सर तो बुक से आया था कि नहीं? तो जो रेगुलर बुक की तो मैं बात ही नहीं कर रहा हूं, मैं बात कर रहा हूं एग्जाम ओरिएंटेड बुक। अगर एग्जाम ओरिएंटेड बुक उठाओगे आप और क्वेश्चन पेपर उठाओगे, क्वेश्चन नंबर वन ए मर्जर का क्वेश्चन है, आप भी जानते हो, हमारी same question exam oriented book में क्वेश्चन नंबर 15 और पेज नंबर 29 पे मिल जाएगा। रेगुलर में तो मिलना ही मिलना है, कोई बात ही नहीं है। पर कुछ बच्चे होते ना सर एग्जाम ओरिएंटेड बुक में पता नहीं आपने पूरा कवरेज कर रखा है कि नहीं कर रखा है, तो उठा लीजिए। और एग्जाम ओरिएंटेड बुक का तो मैंने आपको सॉफ्ट कॉपी भी दिया, जिन्होंने मुझसे क्लास नहीं किया है उन्हें भी मैंने सॉफ्ट कॉपी दे दिया है। तो सर कहना क्या चाहते हो? ये कहना चाहते हो कि सारा क्वेश्चंस आप ही के बुक से आए हैं? मैंने ऐसा नहीं कहा, मैं ये कह रहा हूं कि जो क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चंस आए वो सभी की बुक से आए हैं, क्योंकि मैं अच्छे से जानता हूं सारे टीचर्स ने ये क्वेश्चन ऑलरेडी कवर कर रखे होंगे, ठीक है। तो अगर आप मिलाना चाहो कि यार एग्जाम ओरिएंटेड बुक में जो क्वेश्चंस है क्या वो कवर है, तो यहां मैंने क्वेश्चन नंबर और यहां मैंने पेज नंबर डाल रखा है। हाँ, लास्ट का जो क्वेश्चन नंबर सिक्स ए और बी है, सिक्स ए और बी, उसमें मैंने नहीं लिखा है क्योंकि वो एग्जाम ओरिएंटेड बुक में वो क्वेश्चन नहीं है, लेकिन विश्वास मानिए इतना बेसिक क्वेश्चन है, इतना बेसिक क्वेश्चन है, बॉन्ड का वैल्यू निकालना है, अगर require rate of return seven percent हो, seven point seven five percent हो, ये तो ये तो वैसे भी कर लो कि आगे तो मैं डिस्कशन करने वाला हूं वैसे भी।
पर क्वेश्चन नंबर सिक्स भले ही बुक से नहीं है, लेकिन अगर जिन्होंने मेरे कॉन्सेप्ट्स अच्छे से कर रखे हैं तो ये वाला क्वेश्चन आठ नंबर का था और ये वाला तो sustainable growth rate B into R growth rate का क्वेश्चन था। तो सर सेम क्वेश्चन है कि आपकी बुक में सेम क्वेश्चन नहीं है? अब मेरी क्या किसी की भी बुक में नहीं मिलेगा, लेकिन हंड्रेड परसेंट ये क्वेश्चन भी आप बना लेते। हालांकि हमें छह क्वेश्चन तो बनाना ही नहीं था, हमें तो पांच ही बनाने हैं, और पांच बनाने होते तो मैं शुरू के पांच बना लेता, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। आ, थियोरी का जो ऐसा हमने सोचा था यार चार चार नंबर का थियोरी आएगा, पांच क्वेश्चन छह क्वेश्चन मतलब चौबीस नंबर, लेकिन इंस्टीट्यूट ने इस बार ये जो है ना ये six B generally A B C, तो सी चार नंबर का theory, two A B C, C चार नंबर का थ्योरी, लेकिन इंस्टीट्यूट ने इस बार इसके साथ सस्टेनेबल ग्रोथ रेट के क्वेश्चन के साथ थ्योरी भी दे रखा चैप्टर नंबर वन से। खैर तो ये था आ, मैंने आपको बत, दो चीजें मैंने डिस्कशन किया हूं अभी तक। पहला, पहली बात क्या किया आपके साथ कि क्वेश्चन पेपर जो है, क्वेश्चन है, उसमें ज्यादा वेटेज किसका दिया है, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट का। तो सर आगे क्या एक्सपेक्टेशन है आपके अगले वाले पेपर में? कोई एक्सपेक्टेशन नहीं है और पहले भी नहीं है। मैं कभी भी आपको क्वेश्चंस को ए बी सी इस कैटेगरी में नहीं बांटता हूं, हंड्रेड परसेंट करना, हंड्रेड परसेंट, ठीक है। दूसरी, हाँ कुछ लोगों को, बच्चों का ये सोचना था जितनी मेरी बात हुई है कि सर इस बार पोर्टफोलियो ज्यादा दे दिया तो अगली बार फॉरेक्स देगा। मैं नहीं जानता कि क्या देगा क्या नहीं, मुझे इतना पता कि हंड्रेड परसेंट तैयारी करनी, ठीक। इससे मैंने क्या बताया, इससे मैंने ये बताया कि जो बच्चे डर रहे कि सर एग्जाम ओरिएंटेड बुक्स में नाम है एग्जाम ओरिएंटेड, तो वहां से क्वेश्चंस आते हैं कि नहीं आते, तो इस बार का पेपर देख लीजिए, वहां से क्वेश्चन है। और ऐसा नहीं है कि एग्जाम ओरिएंटेड बुक्स मतलब बिल्कुल शॉर्टकट में पढ़ा रहा हूं जी, ऐसा नहीं है, सब कुछ कवर्ड है उसमें। मैं ये कभी नहीं बोल रहा हूं कि ये मेरी ही बुक से आया है सर जी, ये सभी की बुक से आया है, सारे टीचर्स, आपने किसी भी क्लास लेगा, क्योंकि ये इंस्टीट्यूट के ही क्वेश्चन है, ठीक है, ठीक है जी। तीसरी बात मुझे अब डिस्कशन करना है, मैंने आपको जिनके पास टाइम नहीं है वो ना देखे वीडियो, पर मैंने, मैं पूरा डिस्कशन भी नहीं करने वाला हूं। मैंने आपको जो क्वेश्चन पेपर है उसका सॉल्यूशन दे दिया है, आप डिस्क्रिप्शन में जाओगे तो उसका सॉल्यूशन मिल जाएगा जो इस बार का क्वेश्चन पेपर है। लेकिन कुछ पॉइंट्स है जिसमें मेरा ओपिनियन है, मैं बता दूंगा, तो हो सकता है कि आईसीएआई का सजेस्टेड आंसर अलग आए, मैंने अपने ओपिनियन के हिसाब से जवाब दिया है, देख लेते हैं। सबसे पहले बात कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर वन, जो कंपलसरी क्वेश्चन था वन ए। तो क्वेश्चन नंबर वन ए बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन, बिल्कुल सिंपल मर्जर का। It means बच्चों को पॉइंट नंबर वन में A B C D E में कोई दिक्कत नहीं गई।
पर कुछ बच्चों का फोन आया कि सर ये वन जो वन ए में जो पॉइंट नंबर टू है ये क्या कहना चाहता है, ये हमें समझ में नहीं आया। उसमें लिखा है कि शेयर होल्डर है बीटा लिमिटेड के, बीटा लिमिटेड मतलब ये वाली कंपनी जो कंपनी बिक रही है, जो कंपनी को खरीदा जा रहा है, बीटा लिमिटेड। बोले उसके शेयर होल्डर जिनके पास सौ सौ शेयर्स है, क्या वो अपने स्टेक को बेच देना चाहिए? और सर ये जो डिसीजन है ये ईपीएस के बेसिस पे देखी, एमपीएस के, भाई साहब एमपीएस ईपीएस तो देखना नहीं है। देखिए सर जो वेंडर कंपनी है, जो बीटा लिमिटेड है सर, उसका ईपीएस, ईपीएस पहले दो रुपए था, बिल्कुल सही, ये दो रुपए था, और जिन्होंने बनाया उन्हें पता है, और अब है वन पॉइंट फाइव सिक्स। मैं पूरा नहीं बना रहा हूं भाई, इतना टाइम ही नहीं है, सिंपल सी आपको सर पहले दो रुपए था मर्जर से पहले, और मर्जर के बाद वन पॉइंट फाइव सिक्स है, तो उस हिसाब से तो अपने शेयर हम सामने वाली कंपनी को क्यों बेचे, मेरा तो फायदा नहीं, मेरा लॉस है। भाई साहब ईपीएस के हिसाब से डिसीजन नहीं लेना, हमें एमपीएस के हिसाब से लेना, और एमपीएस है thirty seven point five six into point five कर लेना, ठीक। और पहले एमपीएस कितना था, चौदह। अगर एमपीएस बढ़ रहा है मर्जर के बाद, अगर एमपीएस बढ़ रहा है तो बिल्कुल बेच दीजिए भाई सामने वाली कंपनी को शेयर, दैट्स इट। कुछ बच्चों का कहना है एमपीएस के हिसाब से जवाब देना, कुछ का कहना है सर ईपीएस के हिसाब से, तो कुछ ने दोनों ही लिख रखा है, वो भी सही है। पर मेरा पर्सनल सजेशन है कि आपको एमपीएस के हिसाब से जवाब देना था, आपको इक्विवेलेंट एमपीएस निकालना था, और यहां एमपीएस आफ्टर मर्जर है 18.78, जबकि मर्जर से पहले था 14, तो क्या हमारा एमपीएस बढ़ रहा है? यस, तो हमें अपने शेयर्स सामने वाली कंपनी को बेच देना चाहिए और उनके नए शेयर्स ले लेना चाहिए, दैट्स इट. ये होना चाहिए था सॉल्यूशन। इट मींस अगर बच्चे कहीं फंसे हैं इस क्वेश्चन में तो हो सकता पॉइंट नंबर टू में फंसे, बाकी उसके अलावा कुछ नहीं है, ठीक है जी, ठीक है। ये मेरा, ये पॉइंट नंबर टू का मेरा ओपिनियन है, अब पता नहीं क्या। उसके बाद बात करते हैं हम लोग, अ, क्वेश्चन नंबर वन बी। अ, इसमें मुझे कुछ समझाने वाला था ही नहीं, कॉपी पेस्ट है, इट मीन्स फिगर चेंज करके बाकी सारा क्वेश्चन सेम है। तो अगर इसमें मैं कुछ समझाऊं तो कुछ बात ही नहीं, कुछ नया नहीं है ना। तो बच्चों ने इस पे मुझे क्वेश्चन पूछा, कुछ बच्चों ने गलतियां ये किया कि डेप्रिसिएशन और या इंक्लूडिंग ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस है, तो यहाँ थोड़ी गड़बड़ किया था, फोन किया था मुझे कि सर हमने डेप्रिसिएशन, अ, में से ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस माइनस कर दिया है और फिर बाद में ऑपरेटिंग माइनस एक्सपेंसेस माइनस करना भूल गए। खैर वो आपके काम की चीज नहीं है, वो गलतियां बाई चांस वो हर एक बच्चे से नहीं होगी, तो इस मैटर पे मैं बात नहीं करूंगा। मैं क्वेश्चन नंबर टू पे आता हूं। क्वेश्चन नंबर टू कहां से आया? इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट। और सर इसमें कुछ खास बात थी क्या? कोई खास बात नहीं, कॉपी पेस्ट है ये भी। तो सर इस मैटर पे भी बात नहीं करेंगे, बिल्कुल नहीं करेंगे, क्योंकि इसमें कुछ था ही नहीं। चले जी आगे।
Question number two B, forex का एकमात्र क्वेश्चन, और इतना बच्चा क्वेश्चन है कि पहली क्लास में ही हम पढ़ा देते इस क्वेश्चन, ठीक है। तो सर इस क्वेश्चन में गलतियां हुई थी कि बच्चों से? यस, किसी बच्चे का फोन आया कि सर ये स्प्रेड दिया था और आपने हमें समझाया था कि स्प्रेड का मतलब बिड और आस्क के बीच में जो बिड रेट और आस्क रेट के बीच में जो डिफरेंस है उसको स्प्रेड कहा जाता है, और उसको आप परसेंटेज में भी कैलकुलेट करना सिखाए थे। बिल्कुल सही बोल रहे हैं, हंड्रेड परसेंट। लेकिन यहां बिड आस्क दिया हुआ है भाई, टू मंथ स्प्रेड दिया, तो आपको सिंपल सी बात समझना पड़ेगा कि एक्चुअल में वो टू मंथ फॉरवर्ड रेट निकलवाना चाह रहा है, ठीक है। बच्चे को वो भी बात समझ में आई, बोले ठीक है सर आप सही बोल रहे हो, पर क्या ये परसेंटेज में दिया है, इसको 74 प्लस वन परसेंट लिखना है कि 74 प्लस वन लिखना है? क्योंकि सर आप तो बता रहे थे कि स्प्रेड परसेंटेज में, भाई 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 क्या यहां परसेंटेज दिया है? नहीं, आपको सीधा सीधा प्लस कर देना था और कुछ करने की जरूरत नहीं। It means इस क्वेश्चन में भी बच्चों का फोन आया था कि सर इसको परसेंटेज में लेना चाहिए कि नहीं। मेरा पर्सनल ओपिनियन है परसेंटेज में नहीं लेना चाहिए, इसको सीधा सीधा प्लस कर देना चाहिए। उनका ये कहना 74 प्लस वन परसेंट, सेवेंटी वो भी प्लस ही कर रहा है, पर इसको वो परसेंटेज लेकर चल रहा है और मैं सीधा सीधा फिगर लेकर चल रहा हूँ, ठीक। बा एज सच इसके अलावा कोई गलती हो ही नहीं सकती थी इस क्वेश्चन में। ये क्वेश्चन आपकी बुक से ही उठाया गया है। चले जी आगे, सॉल्यूशन देख लेना, कहीं कैलकुलेशन मिस्टेक होगी तो मुझे बता। Question number three A, sir test paper में कवर था क्या? मैं क्यों ऐसी बात करूं कि मेरे टेस्ट पेपर में ये क्वेश्चन कवर था, ये क्वेश्चन कवर नहीं था। मैं उस मैटर पे जाना ही नहीं चाहता कि मैं ये बताऊं कि मैंने क्या किया। मैंने कुछ नहीं किया, इंस्टीट्यूट का ही क्वेश्चन है, एग्जाम में आया हुआ है, प्रैक्टिस स्टडी मटेरियल में वही उठाकर डाल दिया है। तो इसमें सर कुछ समझाओगे? कुछ नया था ही नहीं इसमें, तो समझाऊं क्या? It means क्या ये क्वेश्चन बच्चों से बन गया होगा? हाँ जी बिल्कुल, अगर मेरी तरह कैलकुलेशन मिस्टेक नहीं हुई होगी तो हंड्रेड परसेंट ये क्वेश्चन आपसे बन गया है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री ए पे कोई बात। Question number three B portfolio rebalancing, इसको कहा जाता तुक्का। किसी बच्चे ने मुझे फोन किया था एग्जाम के दिन और कहा था सर पोर्टफोलियो पूरा छोड़ के जा रहा हूं, कुछ बताइए। बताओ, पूरा चौबीस नंबर का पोर्टफोलियो आया भाई, पूरा छोड़ दिया। मैंने कहा यार देख लेना एक बार पोर्टफोलियो, बाई चांस मैंने ऐसा निकल गया कि पोर्टफोलियो रीबैलेंसिंग देख लेना, मिस सुनिधि वाला क्वेश्चन, यहाँ तो नाम चेंज किया था, श्रीनिधि कर दिया था। खैर उनका बाद में फोन भी आ गया था, ठीक है सर आ गया था क्वेश्चन, पर पोर्टफोलियो का छोड़ना बेवकूफ़ी, जिन्होंने पोर्टफोलियो छोड़ा होगा ना वो तो फंस गए होंगे।
ठीक है सर, तो ये पोर्टफोलियो रीबैलेंसिंग का क्वेश्चन था, यस। और पोर्टफोलियो रीबैलेंसिंग के टोटल मिलाकर दो ही क्वेश्चन थे, उसमें से एक क्वेश्चन उन्होंने डाल दिया। मैंने सॉल्यूशन किया है, मैंने यहाँ राउंडेड ऑफ कर रखा है रुपीस, जिन्होंने पॉइंट के बाद लेना है, जो पॉइंट के बाद दो डिजिट लेना है आप ले सकते हो। मैंने राउंडेड ऑफ कर रखा, इंस्टीट्यूट ने राउंडेड ऑफ रुपीस में नहीं कर रखा, उन्होंने पॉइंट के बाद दो डिजिट लेना। मैंने बना लिया था तो मैंने इसको चेंज करना, मैंने कहा ठीक है बन गया बन गया, क्या टेंशन है। तो ये मेरे हिसाब से सॉल्यूशन है। आपका आंसर अगर आप पॉइंट के बाद भी रुपीस का डेसिमल प्लेस के बाद दो डिजिट लेते हो तो आपका भी आंसर लगभग इतना ही आएगा, ठीक है। तो यहाँ इसमें दिक्कत नहीं है। बच्चों को प्रॉब्लम क्या हुई है, बच्चे जो मुझसे पूछे वो ये पूछे सर ये पूछ रहा कोई एरर है कि इस टेक्निक में? तो भाई साहब पोर्टफोलियो रीबैलेंसिंग में कांस्टेंट पोर्टफोलियो मिक्स मैंने ना जाने आपको कितना थ्योरी समझाया है कि देखो भाई इसमें फ्लोर होता है नहीं होता है, ये जो है ये कब अच्छा होता है। तो अगर मुझे लिखने के लिए आता, मैं अपनी बात कर रहा हूं, अगर मुझे लिखना होता तो मैं सारी कमियां लिख देता जो कि कांस्टेंट मिक्स पोर्टफोलियो में था। पोर्टफोलियो रीबैलेंसिंग में मैंने आपको तीन टाइप का पोर्टफोलियो रीबैलेंसिंग समझाया है, थ्योरी में लिखवाया भी हूं, थ्योरी ऐसा नहीं बोल सकते कि लिखवाया नहीं हूं। और मैंने बताया हूं कि यार बाई एंड होल्ड में ये प्रॉब्लम है, कांस्टेंट मिक्स में ये प्रॉब्लम है, सीपीपीआई में ये प्रॉब्लम है। इसके अलावा पता नहीं वो एरर क्या कहना चाहता, अब वो सजेस्टेड आएगा तब बात पता लगे। इस मैटर पर मैं ज्यादा बात नहीं करूं। क्वेश्चन नंबर फोर ए, फोर ए में कुछ था क्या? कुछ भी नहीं था भाई। आ, मेरे हिसाब से ये म्यूचुअल फंड का क्वेश्चन है। कुछ बच्चे इसको भी पोर्टफोलियो का क्वेश्चन बोलते तो अलग मैटर है, पर हम जो मेरे स्टूडेंट है वो इसे म्यूचुअल फंड में पढ़ते थे। क्या पूछा था? शार्प रेशियो, और क्या पूछा था? ट्रेनर रेशियो। पर इसके लिए हमें ईआर चाहिए था और स्टैंडर्ड डेविएशन चाहिए था, उसने ये ना देकर तीन साल का रिटर्न दिया है। तो ठीक है, हम तीन साल के रिटर्न के हिसाब से एक्सपेक्टेड रिटर्न निकाल लेंगे और स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल लेंगे। कोरिलेशन दिया हुआ है तो फिर हम कोरिलेशन के हेल्प से बीटा बीटा निकाल लेंगे, सिंपल है। तो वही मैंने किया है इसमें। सर ये क्वेश्चन है क्या बुक का? अगर मैं कहूँ बुक का तो नहीं है, पर इतना सिंपल क्वेश्चन है भाई कि मुझे नहीं लगता, बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन था। तो मैंने भी वही किया, बीटा निकाला और बीटा के हिसाब से शार्प रेशो निकाला, ट्रेनर रेशो निकाला, और ये आपको आता है। तो शायद ही कोई ऐसा स्टूडेंट होगा जिससे ये ना बना। अब क्वेश्चन नंबर फोर बी की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर बी खास बात है कि इस बार के कहाँ एमटीपी में भी डला हुआ है, एमटीपी में। क्वेश्चन आसान था और ये स्टडी मटेरियल का भी क्वेश्चन है, तो इसमें भी समझाने वाली कुछ बात नहीं है। बीटा एक का नेगेटिव है तो बच्चे बोल रहे सर बीटा नेगेटिव, हाँ बीटा नेगेटिव होता है। बीटा नेगेटिव मतलब अगर मार्केट बढ़ेगा तो सिक्योरिटी गिरेगा, हो सकता है बीटा नेगेटिव, कोई दिक्कत की बात नहीं। तो इसमें अगर मैं कहूं पॉइंट नंबर वन और टू में कोई स्टूडेंट गलती कर ही नहीं सकता। पॉइंट नंबर वन और टू में कोई गलती नहीं है और थ्री में भी कुछ, थ्री में भी कोई समस्या नहीं है। जो प्रॉब्लम आ रही थी वो आ रही थी पॉइंट नंबर फोर, बहुत सारे बच्चों के समझ में नहीं आया। हालांकि उसने कहा कि हमें तीन ही सिक्योरिटी में पैसा लगाना है, ठीक है, हर एक में ट्वेंटी ट्वेंटी परसेंट लगाना ही लगाना है, मतलब जो तीसरी सिक्योरिटी है ट्वेंटी ट्वेंटी मिनिमम लगाना, तीसरी में कितना लगाना पड़ेगा, सिक्सटी परसेंट लगाना पड़ेगा, कोई दिक्कत नहीं है। बोले कि, किस तरह से मिक्स किया जाए कि रिटर्न क्या हो, मैक्सिमम, ठीक है। अगर सिनारियो एक क्या है, बुल फेज, बुल का मतलब क्या होता है सर, बढ़ेगा, तो यार मार्केट बढ़ेगा तो मैं ऐसी सिक्योरिटी में पैसा लगाऊं जिसका बीटा ज्यादा है। अगर मार्केट बढ़ेगा तो सिक्योरिटी बहुत ज्यादा बढ़ना चाहिए ना, बीटा ज्यादा होगा तो और तेजी से बढ़ेगा, ये बात मालूम है। तो हम सेलेक्ट ऐसे सिक्योरिटी करेंगे जिसका बीटा क्या हो, ज्यादा हो बुल फेज में। It means अगर मुझे सबसे ज्यादा पैसा लगाना है तो मैं किस में लगाऊंगा, सबसे ज्यादा मैं लगाऊंगा डी लिमिटेड में सिक्सटी परसेंट, फिर एस लिमिटेड में और फिर के लिमिटेड में, बुल फेस। तो वही किया है उसने, वही पूछा है कि अगर बुल फेज है तो सबसे ज्यादा पैसा किस में लगाओगे। अगर बियर है, इसका मतलब अगर बियरिश मतलब मार्केट गिरेगा तो ऐसे सिक्योरिटी में पैसा लगाओ जो कम गिरे, कम मतलब बीटा क्या हो, कम हो। तो इसमें मुझे, इसमें मेरे ख्याल से आप कॉमन सेंस लगा के कर सकते थे क्वेश्चन, ठीक। बाकी अच्छा पॉइंट दिया था, सॉल्यूशन आपके सामने, आप समझ ही जाओगे। मतलब सर बियरिश फेज में ऐसी सिक्योरिटी में पैसा लगाओ भाई, बर्बाद होने वाले हो ना, थोड़ा सा धीरे हो। It means ऐसी सिक्योरिटी में पैसा लगाइए जिसका बीटा कम हो, जिसका बीटा माइनस हो, ठीक ठीक है। तो यहाँ चे, चे, थोड़ा सा लास्ट में जो बियरिश फेज है ना, ये माइनस में है, माइनस का साइन नहीं लगा होगा, हो सकता है मैंने जो सजेस्ट दिया है माइनस का साइन, ठीक ठीक है सर। बस क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव पोर्टफोलियो से उठाया वापस, और इस टाइप का क्वेश्चन डाला हुआ है, कुछ नहीं कर रहा, वो अलग अलग प्रपोर्शन बोल रहा है कि पैंसठ परसेंट एक में लगाना है और पैंतीस परसेंट एक में, तो कितने पोर्टफोलियो बन सकते हैं। तो सबसे पहले सबका एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालना पड़ेगा और निकाला है सबका। अब बोला कोई दो सिक्योरिटी को लेकर आपको पोर्टफोलियो बनाना है और प्रपोर्शन 65% 35% रहेगा, तो ठीक है ए बी ले लीजिए, ठीक ए बी, इसके अलावा क्या हो सकता है बी ए, मतलब एक में 65, इसमें 35, फिर इसमें 35 ले लेते हैं, इसमें 65 ले लेते हैं, फिर इसके अलावा ए सी और फिर सी ए, फिर इसके अलावा सर बी सी और एक हो जाएगा सी बी। इस तरह से छह पोर्टफोलियो बनाना है और सबका क्या बोल रहा है, सबका उसने एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालने के लिए बोला। तो क्या बच्चों वाला क्वेश्चन था ये? यस।
ठीक है सर, बच्चों वाला क्वेश्चन था। और फिर उसने कहा कि चलो यार पैंसठ हजार हम इसमें लगाते हैं, sixty five thousand, twenty thousand और फिफ्टीन थाउजेंड, और जिसका बीटा ये है तो पोर्टफोलियो बीटा निकालो। यार ये क्वेश्चन दिया क्यों यार, बच्चों को कुछ तो सिखाओ यार, कुछ भी मतलब पोर्टफोलियो का क्वेश्चन दे सकता था तो कुछ एडवांस लेवल का क्वेश्चन दे सकता तो बिल्कुल बेसिक लेवल का क्वेश्चन है, इसमें कुछ था ही नहीं करने के लिए। और शायद ही कोई बच्चा छोड़ा होगा इस क्वेश्चन को, अगर छोड़ा होगा तो छोड़ा होगा तो भगवान ही मालिक है। अगला अटेम्प्ट, सॉरी। तो चलो जी, और ये देखो क्वेश्चन नंबर फाइव भी बॉन्ड का क्वेश्चन एज it is, मतलब यार क्या कहना, ये तो यार बच्चों वाला क्वेश्चन है, मुझे ये भी नहीं लगता इसमें कोई समझाने वाली बात है ही नहीं है। बहुत सारे क्वेश्चन किए, तो अगर आप ये छोड़ रहे क्वेश्चन तो बेवकूफी है फिर। तो क्वेश्चन नंबर फाइव तो मैं सबसे पहले उठा था क्वेश्चन करने के लिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स में थोड़ी बात थी, पर अगर मैं कहूं कि देखो भाई एक लाख रुपया सात ईयर का बॉन्ड है, पर दो साल हो चुके तो पांच साल बचे लाइफ, पांच साल ही लाइफ बची। अब इन्होंने कहा कि यार एक लाख रुपए और सौ रुपए फेस वैल्यू तो एक हजार बॉन्ड्स। अब वो बोल रहा है बॉन्ड का वैल्यू निकालो, निकाल लेंगे। अगर नौ परसेंट से डिस्काउंटिंग करना है, अगर सात परसेंट से डिस्काउंट, अगर eight point two five percent से डिस्काउंटिंग करना, अगर सेवन पॉइंट सेवन फाइव, तो यार ये तो प्रेजेंट वैल्यू निकालना है, और प्रेजेंट वैल्यू निकालना यार वो तो सीए इंटर वाले निकाले, हम सीए फाइनल वाले हमें भी प्रेजेंट वैल्यू निकालना है। बताओ, एक में आया ninety six point one two, एक सौ चार हजार से मल्टीप्लाई कर देना भले, ये आ गए, मतलब अलग अलग डिस्काउंटिंग रेट से वैल्यू ऑफ बॉन्ड निकालो। इसमें था क्या? हालांकि क्वेश्चन नंबर सिक्स बहुत सारे बच्चों ने छोड़ा है, जितनी मेरी बच्चों से बात हुई है कि सर क्वेश्चन नंबर सिक्स पर अगर कर भी लेते, पर पांच इतने आसान थे कि क्वेश्चन नंबर सिक्स करे क्यों, पर जिन्होंने किया भी होगा कुछ था नहीं। हाँ, पॉइंट नंबर टू और थ्री में, पॉइंट नंबर टू में बोल रहा है कि भाई अगर बॉन्ड्स अवेलेबल है एट पार, मतलब सौ रुपए में, और ट्रांजेक्शन कॉस्ट है one percent. Sir transaction cost क्या होता है? बेचने या खरीदने, बेचने और खरीदने पे हम खरीदेंगे तो ट्रांजेक्शन कॉस्ट लगेगा, हम पांच साल बाद बेचेंगे तो ट्रांजेक्शन कॉस्ट लगेगा। अब क्वेश्चन में कुछ नहीं बोला कि जो ट्रांजेक्शन कॉस्ट है वन परसेंट वो किस पे लगेगा, क्योंकि अभी का यील्ड निकालना तो मैं मान के चल रहा हूं कि परचेस पे नहीं लगेगा, और मैंने कहा कि यार बॉन्ड मुझे एक सौ एक का पड़ेगा, तो किस रेट से डिस्काउंटिंग करूं कि बॉन्ड का प्राइस एक सौ एक आ जाए, वही मेरा वाईटीएम कहलाएगा, यील्ड कहलाएगा। वाईटीएम बोल रहा हूं, यील्ड एक ही बात है। तो सर अब मैंने क्या सुना ध्यान से, मेरे पास बहुत सारा मैंने डिस्काउंटिंग कर रखा, एक रेट है सेवन पॉइंट सेवन फाइव परसेंट, जिससे बॉन्ड का वैल्यू कितना आ गया हंड्रेड पॉइंट नाइन फाइव टू, तो लगभग एक सौ एक रुपए, लगभग एक सौ एक रुपए। चाहो तो मैं सीधा seven point seven five percent ले सकता था, यही मेरा वाईटीएम है, यही मेरा इफेक्टिव यील्ड है। पर मैंने कहा चलो इंटरपोलेट भी कर लेते हैं, और इंटरपोलेट किया मैंने, एक सौ से ज्यादा लिया, मतलब एक सात परसेंट पे वैल्यू कितना आया एक सौ चार रुपए दस पैसे, सेवन पॉइंट सेवन फाइव पर वैल्यू आ गया हंड्रेड पॉइंट कुछ, और इन दोनों के बीच मैंने इंटरपोलेट किया तो आंसर उतना ही आया, आना था seven point seven five percent के आसपास। तो मैंने निकाला सात परसेंट पे वैल्यू एक सौ चार, सेवन पॉइंट सेवन पे वैल्यू है सौ, और मुझे चाहिए एक सौ एक, तो इन दोनों के बीच का अंतर है तीन रुपए दस पैसे। इंटरपोलेट आपको आता है, तो उस तरह से मैंने इफेक्टिव लिखा, ये लगभग इतना ही आना था, कोई शक की बात नहीं, सेवन पॉइंट सेवन फाइव परसेंट। ठीक, ये मेरा पर्सनल, ये इस, ये सुनो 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 बच्चों, ये सॉल्यूशन बुक में नहीं है, आईसीएआई का सॉल्यूशन नहीं, ये वाला पार्ट ही मेरा सॉल्यूशन है। ठीक है, मेरे हिसाब से इफेक्टिव यील्ड seven point seven five percent हो सकती है। मैं एक एजम्पशन ले रहा हूं कि जो ट्रांजैक्शन कॉस्ट लग रहा है वो सिर्फ किस पे लग रहा है, परचेज पे लग रहा है। ठीक, दूसरा वो बोल रहा है कि अगर ट्रांजैक्शन कॉस्ट दो परसेंट हो, मतलब सौ रुपए का दो परसेंट दो रुपए, तो बताओ वो कितने दिनों में रिकवर हो जाएगा, ब्रेक इवन। तो भाई देखो सौ रुपए पे आठ परसेंट आठ रुपया हम कमा रहे हैं, आठ रुपए कमा रहे हैं एक साल में, तो दो रुपए कमाएंगे कितने साल, कितने दिनों में, आठ रुपए कमा रहे हैं तीन सौ पैंसठ दिन में, तो दो रुपए कमाएंगे कितने। ये वाला पार्ट मेरे हिसाब से है, प्लीज अभी आईसीएआई का सॉल्यूशन नहीं आया है, या आता है या आपका सॉल्यूशन, आपका कुछ अलग ओपिनियन हो सकता है, कोई शक की बात नहीं, आपके ओपिनियन अलग हो सकता है, मेरा ओपिनियन अलग है। जब तक आईसीएआई का सजेस्टेड नहीं आता ये कंफर्म सॉल्यूशन नहीं है, ये वाला पार्ट। ठीक ठीक है। और क्वेश्चन नंबर सिक्स बी का जो थियरी दे रखा, क्वेश्चन नंबर सिक्स बी वैसे आठ नंबर का पूरा पूरा क्वेश्चन आता था, लेकिन इस बार उसने फर्स्ट फाइनेंशियल पॉलिसी का दो थियरी दे रखा है। It means ये चार नंबर का होना चाहिए और ये चार नंबर का होना चाहिए, मुझे ऐसा लगता है। और क्या मांगा था, ग्रोथ रेट निकालना है। तो ग्रोथ रेट तो कैसे निकालते हैं, retention ratio and return in equity, और रिटेंशन रेशियो कैसे निकालते हैं ये आपको पता है। Equity assets minus liability, equity आ गया तीस लाख का, तो और तीस लाख पे हम कितना कमा रहे हैं, नेट इनकम बारह लाख, तो चालीस परसेंट आ गया return on equity. Retention ratio तो आपको पता है, अच्छा hundred minus dividend pay out ratio actually, तो dividend pay out ratio thirty seven point five percent, छोड़ो ये तो आपको आता है, सस्टेनेबल ग्रोथ रेट आपका निकल जाएगा। ये भी सॉल्यूशन बुक में नहीं है, मैं अपनी बुक की बात कर रहा हूँ, बाकी उन्होंने डाल रखा होगा तो मुझे नहीं, ये वाला सॉल्यूशन भी बुक में नहीं है, पर थोड़ा कॉमन सेंस लगा के हो सकता है। वैसे क्वेश्चन नंबर सिक्स तो मेरे हिसाब से मैं होता तो मैं छोड़ता।
तो ये था क्वेश्चन पेपर। अभी भी ये दो तीन पॉइंट है जिसमें मुझे इंस्टीट्यूट के सजेस्टेड का इंतजार है, दो पॉइंट पर खास बात, बाकी कुछ था नहीं। मुझे ऐसा लगता है कि क्वेश्चन में एग्जिबिशन आ जाना चाहिए आपकी। अब देखो रिजल्ट बताएगा। ठीक है जी, थैंक यू सो मच। अब क्या देखते कुछ नया क्वेश्चन नया कॉन्सेप्ट तो मिलता हूँ यूट्यूब में उसके बाद। Thank you so much, bye bye.